जय हिंद दोस्तों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने YouTube channel Jacpur पे। तो आज के इस वीडियो में हम लोग Class 11 का hindi Elective करवाने वाले हैं। सुपर फास्ट रिवीजन होगा और मात्र एक ही वीडियो आप लोगों के लिए बना पाएंगे क्योंकि आपके पास समय कम है। कोशिश करेंगे आज के इस वीडियो में ज़्यादा से ज़्यादा क्वेश्चन को डिस्कस कर दिया जाए, ज़्यादा से ज़्यादा क्वेश्चन को आप लोग का रिवीजन में ले लिया जाए। तो सुपर फास्ट रिवीजन होगा, तेज़ी के साथ रिवीजन करने वाले हैं। तो वीडियो को अभी से लाइक कर दीजिए, चैनल पे पहली बार आए तो सब्सक्राइब कर लीजिए, घंटी वाले आइकन को दबा लीजिए ताकि आने वाली हर एक वीडियो का नोटिफिकेशन आपके मोबाइल पे जाता रहे। तो चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहला सवाल है कि ईदगाह कौन सी विद्या है, यानी ईदगाह जो है आपका एक कहानी है। क्या है? एक कहानी है। ईदगाह के बारे में एक कहानी है। ईदगाह पाठ का लेखक कौन है? तो ईदगाह पाठ का लेखक है प्रेमचंद। बहुत ही अच्छा सवाल है, एग्जाम में आएगा। प्रेमचंद का मूल नाम क्या था? मोस्ट इंपॉर्टेंट सवाल रहेगा आपके एग्जाम के लिए। तो इनका जो मूल नाम था वो था आपका धनपत राय, ठीक है, याद रखिएगा। अगला सवाल पे आते हैं। अगला सवाल है हमारा क्वेश्चन नंबर चार, प्रेमचंद उर्दू में किस नाम से लिखते थे? यानी प्रेमचंद जब उर्दू में लिखते थे तो वो नवाब राय के नाम से लिखते थे। प्रेमचंद की सभी कहानियाँ किस पुस्तक में संग्रहित है? तो प्रेमचंद की जो सभी कहानियाँ हैं वो मानसरोवर में स्थित है। ईदगाह में किस महत्वपूर्ण त्यौहार के आधार बनाकर ग्रामीण मुस्लिम जीवन का सुंदर चित्र प्रस्तुत किया गया है? तो राइट आंसर हो जाएगा ईद, ठीक है। नेक्स्ट है आपका, माँ बाप के मर जाने के बाद हामिद की परवरिश कौन करता है? इसकी परवरिश करती है उसकी दादी। ईदगाह कहानी के प्रमुख पात्र हामिद की दादी का नाम क्या है? तो हामिद की दादी का जो नाम है वो है अमीना। नेक्स्ट है आपका, ईदगाह कहानी में हामिद के पिता का नाम क्या है? तो हामिद के जो पिताजी थे उनका नाम था आबिद। कौन था? आबिद था उसका पिताजी। नेक्स्ट है, हामिद के पिता गत वर्ष किसकी भेंट हो गए? किसकी भेंट हो गए थे? तो वो आपको बतानी है, तो हैजे बीमारी की, ठीक है। नेक्स्ट है आपका, हामिद की दादी अमीना ईदगाह मेले के लिए कितने पैसे हामिद को देती है? तो वो जो पैसे देती है वो तीन पैसे देती है, याद रखिएगा। रमज़ान के कितने दिनों के बाद ईद आता है? तो रमज़ान के तीस दिनों के बाद ईद आता है, याद रखिएगा। अगर तीस और उनतीस अलग अलग हों तो फिर आपको जो है तीस में आ, करना होगा, लेकिन अगर उनतीस उनतीस या तीस ऐसे हो तो आप लोग को इसको सही करना होगा। लेकिन अगर उनतीस और तीस अलग अलग हो ऑप्शंस में तो आपको तीस वाला आंसर करना है, लेकिन उनतीस तीस अगर एक में कहीं पे दिया जाएगा तो फिर आप उनतीस या तीस में करोगे, ठीक है। फ़हीमन के कपड़े सिलने पर अमीना को कितने पैसे मिले थे? तो यहाँ पर जो पैसे मिले थे आठ आने मिले थे। नेक्स्ट है आपका, हामिद के गांव से ईदगाह की दूरी कितनी थी? तो हामिद के गांव से ईदगाह की जो दूरी थी वो थी आपका तीन कोस दूर था। नेक्स्ट है आपका, मोहसिन के पास कितने पैसे थे? तो मोहसिन के पास जो पैसे थे पंद्रह पैसे थे। अगला सवाल है आपका, महमूद के पास कितने पैसे थे? तो महमूद के पास बारह पैसे थे, याद रखिएगा कितने पैसे थे, बारह पैसे थे। किसके मामा थाने में कांस्टेबल थे? तो किसके मामा थे थाने में कांस्टेबल? तो मोहसिन के मामा थाने में कांस्टेबल थे।
मोहसिन के मामू का वेतन कितना था? मोहसिन के मामू का वेतन बीस रुपया था। मोहसिन के मामू घर कितना पैसा भेजते थे? तो वो जो घर पैसा भेजते थे वो पचास रुपया भेजते थे। अगला सवाल है हमारा कि जिन्नात को रुपये की क्या कमी? जिन्नात को रुपये की क्या कमी, जिस खजाने में चाहे चला जाए, ईदगाह कहानी में ये वाक्य किस पात्र ने कहा है? तो ये जो कहा है मोहसिन ने कहा है। मेले में चरखी पर एक पैसे में कितने चक्कर घूमने को मिलता था? तो एक पैसे में कितने चक्कर वो घूम सकता था मेला में? तो पच्चीस। कितना? पच्चीस चक्कर। महमूद कौन सा खिलौना लेता है? तो महमूद जो खिलौना लेता है वो सिपाही लेता है। नेक्स्ट है मोहसिन कौन सा खिलौना लेता है? तो मोहसिन जो लेता है वो भिस्ती लेता है। महमूद के पिता ने महमूद को मेले में क्या खाने को दिया? तो वो जो दिया था आपका केला, ठीक है। नेक्स्ट है आपका दुकानदार ने चिमटे का दाम कितना बताया? दुकानदार ने चिमटे का जो दाम बताया था वो बताया था छः पैसा, ठीक है, याद रखिएगा। चलिए अगले सवाल पे आते हैं। अगला सवाल है हमारा कि दोपहर का भोजन पाठ का लेखक कौन है? तो दोपहर का भोजन पाठ का लेखक है अमरकांत। दोपहर का भोजन साहित्य की विधा की रचना है, तो ये जो रचना है आपका कहानी है, याद रखिएगा, इंपॉर्टेंट रहेगा एग्जाम के लिए। अगला सवाल है हमारा कि अमरकांत का वास्तविक नाम क्या था? तो अमरकांत का जो वास्तविक नाम था श्री राम वर्मा था। कौन था? श्री राम वर्मा। अमरकांत को किस रचना का साहित्य अकादमी पुरस्कार मिला? तो वो जो मिला था इन्हीं हथियारों से। किसे मिला था? इन्हीं हथियारों से। अमरकांत किस आंदोलन का एक प्रमुख कथाकार है? तो अमरकांत जो था वो नई कहानी का प्रमुख कलाकार है। जिंदगी और जोंक किनकी रचना है? तो जिंदगी और जोंक जो रचना होगा वो हो जाएगा आपका अमरकांत का रचना है, ठीक है। दोपहर के भोजन कहानी की मुख्य पात्र सिद्धेश्वरी के पति का क्या नाम था? तो उसके पति का नाम मुंशी चंद्रिका प्रसाद था, ठीक है। अगला सवाल है हमारा कि सिद्धेश्वरी के बड़े लड़के रामचंद्र की आयु कितनी है? तो उसके जो बड़े लड़के के रामचंद्र की आयु इक्कीस वर्ष है। सिद्धेश्वरी के मझले लड़के मोहन की आयु कितनी है? तो मोहन की आयु थी वहाँ पे अठारह वर्ष, ठीक है। अगला सवाल है हमारा कि सिद्धेश्वरी के छोटे लड़के प्रमोद की आयु कितनी है? तो प्रमोद की आयु थी छः वर्ष। दोपहर का भोजन कहानी मूलतः किस वर्ग का प्रतिनिधित्व करता है? तो ये करता है निम्न मध्य वर्ग का प्रतिनिधित्व करता है। सिद्धेश्वरी ने किसकी सब्जी बनाई थी? तो सिद्धेश्वरी ने जो सब्जी बनाई थी वो बनाई थी चने की सब्जी। मुंशी चंद्रिका प्रसाद की आयु कितनी थी? तो उनकी जो आयु थी वो थी आपका पैंतालीस वर्ष, ठीक है। किस लड़की की शादी तय हो गई थी? तो किस लड़की की शादी तय हुई थी? तो गंगा शरण बाबू की, ठीक है। किसकी लड़की, यानी गंगा शरण बाबू की लड़की की शादी जो है वो तय हो गई थी। सिद्धेश्वरी ने कितनी रोटियां बनाई थी? सिद्धेश्वरी ने जो रोटियां बनाई थी वो सात रोटियां बनाई थी। विभाग के क्लर्की से किनकी छुट्टी हुई? तो विभाग के क्लर्की से जो छुट्टी हो गई थी वो मुंशी चंद्रिका प्रसाद की हो गई थी। सिद्धेश्वरी का बड़ा लड़का स्थानिक दैनिक समाचार पत्र में क्या काम सीख रहा था? तो वो जो सीख रहा था प्रूफ रीडिंग का। किसका काम सीख रहा था? प्रूफ रीडिंग का।
सिद्धेश्वरी का मंझला लड़का किसका प्राइवेट इम्तिहान देने की तैयारी कर रहा था? तो वो जो कर रहा था हाई स्कूल के प्राइवेट इम्तिहान देने की तैयारी कर रहा था। सिद्धेश्वरी ने आधी रोटी खाकर आधी किसके लिए रख दी थी? ये जो रख दी थी प्रमोद के लिए। कहानी का कौन सा पात्र बीमार है? तो कहानी में एक कोई पात्र होगा जो बीमार है तो वो है प्रमोद। कौन बीमार है? प्रमोद। सिद्धेश्वरी हाय राम कहकर जमीन पर क्यों लेट गई? तो वो लेट गई खाली पेट पानी पीने के कारण। नेक्स्ट सवाल है हमारा कि मुंशी जी ने खाना खाने के बाद क्या मांगा था? तो मुंशी जी ने खाना खाने के बाद गुड़ का रस मांगा था। पंडुक क्या है? पंडुक क्या है आपको बताना था। कबूतर की तरह एक पक्षी है, उसको हम लोग पंडुक बोलते हैं। घर में मक्खियों का भिनभिनाना पंक्ति से घर की कैसी अवस्था का संकेत मिलता है? तो ये जो मिलता है दरिद्रता का। मालूम होता है अब बारिश नहीं होगी, यह बात मुंशी जी ने किससे कही थी? तो ये बात मुंशी जी ने कही थी सिद्धेश्वरी से। किससे कहा था? सिद्धेश्वरी से कहा था। अगला सवाल है हमारा कि बताइए हरिशंकर परसाई की रचनाओं में किस भाव की प्रधानता है? तो हरिशंकर परसाई की परसाई की जो रचनाओं में किस भाव की प्रधानता है? तो व्यंग की प्रधानता है। हरिशंकर परसाई का जन्म जो है वो कहाँ हुआ था? तो हरिशंकर परसाई का जो जन्म हुआ था होशंगाबाद मध्य प्रदेश में हुआ था। नेक्स्ट है आपका जैसे उनके दिन फिरे की रचना का विद्या क्या है? तो ये हो जाएगा आपका ख, कहानी है, ठीक है। हरिशंकर परसाई का चर्चित उपन्यास क्या है? तो हरिशंकर परसाई का रानी नागफनी की कहानी। कौन है? रानी नागफनी की कहानी। हरिशंकर परसाई द्वारा लिखित व्यंग है। तो हरिशंकर परसाई द्वारा लिखित व्यंग है आपका वैष्णव की फिसलन, तिरछी रेखाएं, ठिठुरता हुआ गणतंत्र, उपयुक्त में से सभी। तो उपयुक्त में से सभी हो जाएगा। नेक्स्ट है आपका प्रसिद्ध व्यंग ने लेखक हरिशंकर परसाई द्वारा संपादित पत्रिका वसुधा का प्रकाशन कहाँ से होता था? तो ये जो प्रकाशन होता था ये जबलपुर मध्य प्रदेश से होता था। नेक्स्ट है आपका परसाई जी ने स्नातक कोर की उपाधि किस विश्वविद्यालय से हासिल की थी? ये जो किया था नागपुर विश्वविद्यालय से किया था। अगला सवाल है हमारा कि टॉर्च बेचने वाले के माध्यम से परसाई जी ने किस पर व्यंग्य किया है? तो ये जो किया था आस्थाओं के बाजारीकरण पर, ठीक है। भव्य पुरुष कैसे दिख रहे हैं? तो भव्य सॉरी भव्य पुरुष जो है वो कैसे दिख रहे हैं? तो ये फिल्मों के संत के जैसे। भव्य पुरुष अपने प्रवचन में क्या जानने का आह्वान करते हैं? तो ये हो जाएगा आपका शाश्वत ज्योति। क्या हो जाएगा? शाश्वत ज्योति, ठीक है। चलिए अगले सवाल पे आते हैं। बंगले पर पहुंचकर मैंने उसका ठाठ देखा, यह ठाठ का क्या अर्थ होता है? तो यह ठाठ का अर्थ होता है वैभव। किस कंपनी की टॉर्च की पेटी को नदी में फेंक कर नया काम शुरू किया गया? तो किसको किया गया था?
सूरज छाप। किसका? सूरज छाप। वाक्य को पूरा कीजिए। सूरज छाप टॉर्च खरीदो और, सूरज छाप टॉर्च खरीदो और, कहानी के आधार पर इसको पूरा करना है, और अंधेरे को दूर भगाओ, ऑप्शन खो हो जाएगा। भव्य पुरुष ने कैसे वस्त्र पहन रखे हैं? तो भव्य पुरुष ने जो वस्त्र पहन रखे हैं रेशमी वस्त्र पहन रखे हैं। दोनों दोस्त कितने वर्ष बाद दोबारा मिलते हैं? तो दोनों दोस्त जो मिलते हैं पाँच वर्ष बाद दोबारा मिलते हैं। अंधकार में प्रकाश की किरण है, जैसे प्रकाश में अंधकार की किंचित कलिमा है। यह किंचित का क्या अर्थ होता है? तो ये किंचित का जो अर्थ होता है थोड़ा, ठीक है, क्या होगा? थोड़ा होगा। नेक्स्ट है आपका, उसने कहा था धंधा वही करूंगा, बस कंपनी बदल रहा हूँ। ये किस धंधे की बात हो गई कही गई है? तो ये जो बात कही गई है टॉर्च बेचने वाले धंधे की बात कही गई है। अगला सवाल है हमारा कि गूंगे की कहानी के कहानीकार कौन है? तो गूंगे की कहानी के जो कहानीकार है रांगेय राघव है। गूंगे कहानी में दिव्यांग कौन है? तो गूंगे कहानी में जो दिव्यांग है वो एक गूंगा है। गूंगा किस विद्या की रचना है? तो गूंगा जो है वो कहानी है। क्या है? गूंगा क्या है? एक कहानी है। अधूरी मूरत के रचनाकार कौन है? अधूरी मूरत के जो रचनाकार हैं रांगेय राघव है। जीवन के दाने कहानी संग्रह किसकी है? तो जीवन के दाने कहानी संग्रह जो है वो किसकी है? तो ये जो हो जाएगा रांगेय राघव की। अंगोर ना बुझे किसकी रचना है? तो अंगोर ना बुझे किसकी रचना है? तो ये जो है आपका रांगेय राघव की रचना है। अयास अयास मुर्दे किसने लिखी है? अयास मुर्दे किसने लिखा है? तो ये जो लिखा है रांगेय राघव ने लिखा है। याद रखिएगा, इसका बहुत सारा सवाल एग्जाम में पूछता है। इंसान पैदा हुआ है ये किसकी पुस्तक है? तो इंसान पैदा हुआ है ये रांगेय राघव की है। तो एक काम कीजिएगा, कॉपी में एक तरफ रांगेय राघव लिख लीजिए और जितना भी पुस्तक है सबको उसका एक जगह कर लीजिए और याद कर लीजिए, ठीक है। कब तक पुकारूं उपन्यास किस उपन्यास की कृति है? तो ये जो है आपका ये भी रांगेय राघव की हो जाएगा। सब बुक इसका नाम आपको याद करना होगा। गूंगे की कहानी में किसका प्रति समाज में संवेदनहीनता को रेखांकित किया गया है? तो किसके किया गया है? तो दिव्यांग यानी कि जो मतलब अपाहिज होता है। गूंगे ने अपनी भुजाओं पर हाथ रखकर क्या संकेत दिया? तो गूंगे ने अपनी भुजाओं पर हाथ रखकर संकेत दिया मेहनत की खाता हूँ। क्या संकेत दिया? मेहनत की खाता हूँ। ये छोड़ दो। तेरह नंबर पे आओ। गूंगे को किसने पाला था? तो गूंगे को जो पाला था ये बुआ फूफा ने पाला था, ठीक है। गूंगा कितने पैसे में चमेली के यहाँ काम करने के लिए तैयार हुआ? तो कितने पैसे में तैयार हो गया था? चार रुपये में। चमेली के बेटे का नाम क्या था? तो चमेली के जो उस समय बेटा था उसका जो नाम था वो था बसंता। चमेली की पुत्री का नाम क्या था? तो चमेली की जो पुत्री थी वो थी शकुंतला, ठीक है। किसने कहा इशारे गजब से करता है? किसने कहा इशारे गजब से करता है? तो सुशीला ने। गूंगा को काम पर किसने रखा था? तो गूंगा को काम पर जो रखा था चमेली ने रखा था, ठीक है। गूंगा किस कारण से गूंगा है? गूंगा किस कारण से गूंगा है?
जन्म से बहरा होने के कारण, गले में काकल ना होने के कारण, बोल ना पाने के कारण, इनमें से सभी हो जाएगा ऑप्शन डी। ठीक है, चलिए अगले सवाल पे आते हैं। अगला सवाल देखिए क्या है हमारा, गूंगा कहानी में चमेली ने क्या अनुभव किया? तो गूंगा कहानी में चमेली ने अनुभव किया कि गले में काकल तनिक ठीक नहीं हो तो आदमी का क्या से क्या हो जाता है, ये बात उसको अनुभव हो गई थी। अगला सवाल है कि काकल का अर्थ क्या होता है? काकल का अर्थ होता है गले के भीतर की घाटी, जिससे आवाज़ निकलता है ना, वही। दुनिया हंसती है, हमारे घर को अब अजायब घर नाम मिल गया है, ये कथन किसका था? तो ये जो कथन था चमेली ने कहा था। खेलते खेलते किसने कस कर गूंगे को चपत जड़ दी, यानी कि उसको मार दी? तो बसंता ने। किसने मार दी थी? तो बसंता ने। गूंगा कहाँ गूंगा कहाँ से मार खाकर आया था? तो गूंगा जो मार खाकर आया था सड़क के लड़कों से। क्या रे तूने चोरी की है, यह प्रश्न गूंगे से किसने किया? यह प्रश्न जो किया था चमेली ने किया था। अगला सवाल है हमारा कि कबीर का जन्म जो है वो कहाँ पे हुआ था? तो कबीर का जन्म काशी के वाराणसी में हुआ था। कबीर किस काल के कवि हैं? तो कवि जो है वो भक्ति काल के कवि हैं, याद रखिएगा, इंपॉर्टेंट रहेगा आपके एग्जाम के लिए। कबीर की अधिकांश कविता जो है वो कौन सी है? तो कबीर की अधिकांश कविता निर्गुण भक्ति में है। कबीर की भाषा कैसी है? तो कबीर की जो भाषा है याद रखिएगा सधुक्कड़ी भाषा है। कैसी भाषा है? सधुक्कड़ी भाषा है। मुसलमान किसके साथ ब्याह करते हैं? तो मुसलमान जो किसके साथ, खाली खाला की बेटी, ठीक है, मतलब कज़न जो होता है वही होता है, ठीक है। नेक्स्ट आते हैं, और नेक्स्ट है आपका, अरे इन दोहन राह ना पाई में किन दो धर्मों के लोगों का वर्णन किया गया है? इसमें जो किया गया है हिंदू और मुसलमान दोनों का वर्णन किया गया है। वे छुआछूत की भावना से ग्रसित है, ये किसके लिए किया गया है? तो ये जो किया गया है हिंदू के लिए किया गया है। कबीरदास की मृत्यु कहाँ हुई थी? तो कबीरदास की जो मृत्यु हुई थी वो मगहर में हो गई थी। कहाँ पे हो गई थी? मगहर में हो गई थी। बाहर से एक, याद रखिएगा, बाहर से बाहर से एक मुर्दा लाए धोए धाए चढ़ाई किसके लिए कहा गया है? तो ये कहा गया है मुसलमानों के लिए कहा गया है। हिंदू अपनी बड़ाई करते हैं परंतु किसके पैरों तले सोते हैं? हिंदू अपनी बड़ाई करते हैं परंतु वैश्या के तले सोते हैं। धोए धाए सब सखिया में कौन सा अलंकार है? धोए धाए सखिया में कौन सा अलंकार है? तो अनुप्रास अलंकार है। कामिन को है बालम प्यारा, ज्यों प्यासे को नीर रे, कवि कामिनी शब्द का प्रयोग किसके लिए करते हैं? तो ये करते हैं स्त्री के लिए। अन्न ना भावे नींद ना आवे, ये किसकी विरह पीड़ा को दर्शाता है? तो ये जो दर्शाता है प्रेयसी, प्रेयसी की विरह पीड़ा को दर्शाता है। कबीर के पदों का संग्रह किस पुस्तक में मिलता है? मोस्ट इंपॉर्टेंट रहेगा आपके एग्जाम के लिए। तो ये हो जाएगा आपका बीजक में। कबीर के गुरु का क्या नाम है था? कबीर के जो गुरु थे उनका नाम था रामानंद। नेक्स्ट है आपका, कबीर के पहले पद में किसके धर्माचरण पर प्रहार किया गया है? तो किसका किया गया है? तो हिंदू और मुसलमान पर, ठीक है। नेक्स्ट है आपका, बालम आओ हमारे गेह रे में कबीर के अनुसार बालम का क्या तात्पर्य है? राइट आंसर हो जाएगा ईश्वर। कबीर को वाणी का डिक्टेटर किसने कहा था? तो कबीर को वाणी का जो डिक्टेटर कहा था हजारी प्रसाद द्विवेदी ने कहा था।
अगले सवाल पे आते हैं, पाठ्यपुस्तक में संकलित कबीर के पद पारसनाथ तिवारी द्वारा संपादित किससे लिए गए हैं? तो ये जो लिया गया है आपका ऑप्शन को कबीर वाणी से लिया गया है। रमैनी किसकी रचना है? तो रमैनी जो है वो कबीर की रचना है, याद रखिएगा। कबीर ग्रंथावली पुस्तक, कबीर ग्रंथावली पुस्तक की रचना किसने की थी? तो कबीर ग्रंथावली पुस्तक की रचना की थी श्याम सुंदर दास ने। कबीर दास की रचना बीजक का संकलन किसने किया? तो बीजक का संकलन किया था धर्मदास ने। कबीर दास की भाषा का प्रहार किस कबीर दास की भाषा का प्रहार किस रूप में अधिक तेज है? तो ये जो तेज है आपका समाज सुधारक के रूप में तेज है। कामिन को है बालम प्यारा ज्यों प्यासे को नीर रे, पंक्ति में कौन सा अलंकार है? तो ये जो यहाँ पे जो अलंकार है उत्प्रेक्षा का अलंकार है। पहले पद में कबीर दास जी की शैली कौन सी है? तो पहले पद में जो कबीर दास जी की शैली है वो है आपका उपदेशात्मक शैली है, ठीक है। अगला सवाल है हमारा कि सूरदास किस काल के कवि हैं? जो सूरदास हैं वो जो है भक्ति काल के कवि हैं। सूरदास के गुरु का क्या नाम था? सूरदास के जो गुरु के नाम थे वल्लभाचार्य, ये भी मोस्ट इंपॉर्टेंट रहेगा आपके एग्जाम के लिए। सूरदास मुख्यतः किस रस के कवि हैं? तो सूरदास जो थे वो श्रृंगार और वात्सल्य के कवि हैं। गोवर्धन पर्वत को किसने उठाया था? तो गोवर्धन पर्वत को कृष्ण ने उठाया था। किसने उठाया था? कृष्ण ने उठा लिया था। खेलना में काकू गुसैया पद में किसकी बाल लीला का वर्णन है? तो यहाँ पर जो बाल लीला का वर्णन है श्री कृष्ण की बाल लीला का वर्णन है। बांसुरी बजाते समय कृष्ण की छवि किस प्रकार की हो जाती है? तो बांसुरी बजाते समय कृष्ण की छवि त्रिभंगी प्रकार की हो जाती है। पुष्टि मार्ग का जहाज किसे कहा जाता है? तो पुष्टि मार्ग का जहाज कहा जाता है वल्लभाचार्य को। मुरली के कारण कृष्ण की क्या दशा हो गई है? तो मुरली के कारण कृष्ण की आज्ञाकारी कमर टेढ़ी मुरली के वश में हो गए हैं, तो उपयुक्त में से सभी हो जाएगा। राइट आंसर ऑप्शन घो हो जाएगा। सूरदास किस शाखा के कवि हैं? तो सूरदास जो हैं वो कृष्ण भक्ति शाखा के कवि हैं। नेक्स्ट है आपका अष्टछाप के कवि में कवियों में प्रमुख थे। अष्टछाप जो थे वो सूरदास थे। अगला सवाल है हमारा, सबसे अधिक गायें किसके पास है? सबसे अधिक गायें जो थी वो श्री कृष्ण के पास थी। गिरधर नार नवती में नार शब्द किसका अर्थ है? तो नार शब्द जो होगा वो नारी और गर्दन दोनों के लिए होगा। नेक्स्ट है आपका, सूरदास के दूसरे पद में गोपियां किसके प्रति अपना रोष व्यक्त करती है? तो किसके प्रति करती है? तो कृष्ण की बांसुरी के प्रति अपना रोष व्यक्त करती है। नेक्स्ट सवाल है हमारा कि सूरदास दूसरे पद में अधर सज्जा और कर पल्लव में कौन सा अलंकार है? तो राइट आंसर हो जाएगा यहाँ पे ग, यानी कि रूपक अलंकार है। सूरदास के पहले पद में कृष्ण की किस लीला का वर्णन है? तो कृष्ण की जो लीला का वर्णन है वो हो जाएगा ऑप्शन ग, बाल लीला का वर्णन है। नंद ला लाही, नंद ला लाही नाना भांति नावचती में कौन सा अलंकार है? तो ये हो जाएगा आपका ऑप्शन गो, अनुप्रास अलंकार हो जाएगा। सूरदास का जन्म कब हुआ था? तो सूरदास का जो जन्म हुआ था वो हुआ था चौदह सौ अठहत्तर ईस्वी में।
नेक्स्ट है आपका, गोपियों के अनुसार कृष्ण को कौन सा प्रिय है? गोपियों के अनुसार कृष्ण को कौन प्रिय है? तो गोपियों के अनुसार कृष्ण को जो प्रिय है वो मुरली प्रिय है। निम्न में कौन सी सूरदास की रचना है? तो निम्न में कौन सूरदास की रचना होगी? तो ये हो जाएगा आपका सूरसागर, सूरावली और साहित्य लहरी, तो उपयुक्त में से सब हो जाएगा। खेल में कौन जीत जाते हैं? तो खेल में कौन जीत जाते हैं? तो सुदामा। खेल में हारने पर कौन गुस्सा करने लगता है? तो श्री कृष्ण। कृष्ण खेलना चाहते हैं तो किसकी दुहाई देते हैं? तो कृष्ण खेलना चाहते हैं तो नंद बाबा की दुहाई देते हैं। सूरदास की भाषा है, सूरदास की कैसी भाषा है? तो ब्रज भाषा है। अगला सवाल है, कृष्ण प्रसन्न होने पर क्या करते हैं? तो कृष्ण जब प्रसन्न होते हैं तो क्या करते हैं? तो शीश हिलाते हैं। क्या करते हैं? शीश हिलाते हैं। गोपियों ने चतुर की संज्ञा किसे दी है? तो गोपियों ने चतुर की जो संज्ञा दी है वो कृष्ण को दी है। तो आशा करते हैं आप लोगों को आज का ये वीडियो पसंद आया होगा। वीडियो अच्छा लगा तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। और इस वीडियो को सपोर्ट किया था प्रिया ने गिरिडीह से, हलदार कुमार ने देवघर से, रुखसार आफरीन ने झारखंड से, डोली कुमारी ने गिरिडीह से, विकास कुमार पलामू से, संतोष कुमार हजारीबाग से, शांति हेम्ब्रम गोड्डा से, किशन लातेहार से, शिवम कुमार दुमका से और रोशन है गिरिडीह से, पांडु मुंडा पलामू से, शांति प्रिया चतरा से, सुधीर हजारीबाग से। यदि आप भी हमें और हमारे चैनल को सपोर्ट करना चाहते हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके, वीडियो को लाइक करके अपना नाम और अपने ज़िला का नाम हमारे इस वीडियो में ज़रूर टाइप करें कमेंट में। मिलते हैं हम लोग नेक्स्ट अगले वीडियो में। Thank you.